इस नाश्ते को सभी लोगों ने तो ज़रूर खाया होगा और सबको बहुत ज़्यादा पसंद आता है। एक बार मेरे तरीके से बना के देखिए, ये बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए हम बनाते हैं। हाय, मैं जानकी आपका स्वागत करती हूँ मेरे यूट्यूब चैनल SUPER KITCHEN में। तो चलिए हम बनाते हैं। ये देखिए, ये चने की दाल है, इसको मैंने रात भर भिगो दिया था। ये ढाई सौ ग्राम चने की दाल है। ये अच्छे से ये भीग गया है। अब इसी के साथ हम एक हेल्दी चीज़ डालने जा रहे हैं। ये है सहजन की पत्तियाँ। जी हाँ दोस्तों, सहजन की पत्तियाँ की रेसिपी मैंने पहले भी बनाई है और ये इतना हेल्दी होता है, इसलिए मैं फिर से बनाने जा रही हूँ, क्योंकि बच्चे इसे डायरेक्ट नहीं खाते हैं। इस तरह से हम जब नाश्ते में बनाएंगे तो बच्चे भी खा लेंगे और बड़े तो वैसे भी खा लेते हैं, लेकिन ख़ासकर ये बच्चों के लिए मैं बना रही हूँ क्योंकि बच्चे पत्तियों को नहीं खाते हैं। इसका सही तरीका होता है सुबह उठकर खाली पेट इसको चबा कर खाइए तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है, लेकिन उस तरह नहीं खा सकते तो इस तरह से हम बढ़िया सा नाश्ता बनाकर बच्चों को खिलाएंगे। इसी दाल में मैं मिर्च, अदरक और पत्तियों को डालकर थोड़ा सा पानी डालकर ये देखिए मैंने पीस लिया है। इस तरह से हमको पीसना है, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है, नहीं तो फिर इसको भरने में दिक्कत होगी। इस तरह से निकाल कर हम फिर से चने की दाल को पीसेंगे। ये देखिए इस तरह से डालकर और फिर से जो बचा हुआ सहजन की पत्तियां हैं इसको डाल देंगे। ये देखिए इतना ज़्यादा हेल्दी होता है कि आप इसे ज़रूर बनाइएगा। ये देखिए पूरा मैंने पीस लिया है। और इसी में स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर और आधा ही चम्मच अमचूर पाउडर और एक चम्मच गरम मसाला। अब इसको अच्छे से मिला लेंगे। ये देखिए इस तरह से अच्छे से मिलाने के बाद फिर हम आटा तैयार करेंगे। ये देखिए मिल गया है। अब हम आटा बनाते हैं। ये देखिए एक कटोरी और आधी कटोरी और डाल देंगे। ये कुल मिलाकर ये डेढ़ कटोरी हो गया है। ये गेहूं का आटा है। ये देखिए अब इसी में डाल देंगे नमक। अच्छे से मिलाने के बाद इसी में हम मोइन के लिए घी या तो तेल कुछ भी आप डाल दीजिए। इसे ऊपर का जो लेयर होता है बहुत अच्छा सा इसमें स्वाद आता है। वैसे तो हम बिना तेल के भी बना सकते हैं, लेकिन इस तरह से जब हम डाल देंगे तो ज़्यादा स्वाद आएगा। अच्छे से मिलाने के बाद हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए जैसे हम रोटी का डो तैयार करते हैं बिल्कुल उसी तरह हम इसका डो तैयार करेंगे। ये देखिए इस तरह से थोड़ा-थोड़ा हम पानी डालते हुए अच्छा सा डो तैयार कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से। अब चलिए बनाते हैं। कढ़ाई मैंने दो चम्मच तेल डाल दिया है और इसी में डाल देंगे एक चम्मच मेथी। मेथी से बहुत बढ़िया सा खुशबू आता है। इसको चटकने के बाद इसी में हम पानी डाल देंगे। ये देखिए ज़्यादा ही पानी डालेंगे क्योंकि हम इसी में नाश्ता को पकाना है हमको।
ये देखिए, इतना पानी डालकर और इसको हम ढक देंगे। जब इसमें उबाल आएगा तब हम इसमें नाश्ता को डालकर इसमें पकाएंगे। ये देखिए, इसकी हम लोइयाँ तोड़ लेते हैं और छोटे-छोटे जैसे पूड़ियाँ होती हैं उसी तरह हम इसको पूरी बनाएंगे। पहले इस तरह से हम छोटी-छोटी लोइयाँ को तोड़ लेते हैं। ये देखिए, इस तरह से। बहुत ही पुराना ये नाश्ता है, लेकिन इसकी फीलिंग मैं ज़्यादा हेल्दी बनाई हूँ, आप इसे ज़रूर बनाइएगा। ये देखिए, इतना मोटा हमको चाहिए, बहुत पतला नहीं चाहिए, थोड़ा सा मोटा होना चाहिए। और इसी तरह इसी में डाल देंगे ये फिलिंग को। ये देखिए, अब इसके साइड साइड में हम पानी लगा देंगे ताकि ये चिपक जाए, नहीं तो ये खुल जाएंगे, इसलिए पानी लगाना ज़रूरी है। इस तरह से चारों तरफ लगाकर अब इसको जैसे हम गुजिया बनाते हैं होली पर, उसी तरह से इसको बना लेंगे इस तरह से। ये देखिए, दबा दीजिए और ये फटाफट से बन भी जाता है और घर में पूरा सामान भी मिल जाता है, बाहर से कुछ लाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। ये देखिए, पानी खौल रहा है और इसी में डाल देंगे सारी गुजियों को। ये देखिए, बस दस ही मिनट में ये पक जाता है। और जितना पानी है उतना डाल दीजिए, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। इसको दस मिनट के लिए ढककर पका लेंगे। ये देखिए, दस मिनट हो गया है, उलट पुलट कर देंगे इसको और फिर चेक करेंगे। अगर ये थोड़ा सा कड़ा हो जाएगा तो समझ लीजिए ये पक गया है। ये देखिए, हम देख लेते हैं। ये देखिए, कड़ा हो गया। अब इसको हम सारा गुजियों को हम निकाल लेते हैं। ये देखिए, परफेक्ट हमारा नाश्ता तैयार हो गया है। अब जब ठंडा हो जाएगा तब इसको हम कट करेंगे। ये देखिए, ठंडा हो गया है। इस तरह से हम पहले निकाल कर इस तरह से पीसेस कर लेंगे। ये देखिए, कितना बढ़िया सा ये कट भी रहा है। जब ठंडा हो जाए तभी काटिएगा, नहीं तो फिर ये अच्छे से नहीं कट पाता है। आप चाहें तो ऐसे भी इसे खा सकते हैं, लेकिन मैं इसको फ्राई करूँगी। फ्राई करने से, करने से बहुत अच्छा सा टेस्ट आएगा और थोड़ा सा करारा बिल्कुल चटपटा सा इसमें नाश्ता हमारा तैयार हो जाएगा। कढ़ाई मैंने घी डाल दिया है। आप जो भी व्रत में घी या ऑयल खाते हैं उसको डाल लीजिए और इसको फ्राई कर लीजिए। फ्राई करने से बहुत मस्त हमारे ये फरे लगेंगे, इसलिए फ्राई आप ज़रूर कर लीजिएगा। ये देखिए, इस तरह से उलट पुलट करते हुए गोल्डन ब्राउन इस तरह से कर लेंगे और फिर देखिए पाँच मिनट में ही ये फ्राई हो जाता है। अब इसको हम निकाल लेते हैं। ये देखिए इस तरह से। और कोई भी धनिया या टमाटर की चटनी के साथ इसे सर्व कर दीजिए, ये बहुत अच्छा लगता है। ये देखिए इस तरह से निकाल लीजिए और जब भी आपका मन करे आप इसे बना सकती हैं। बच्चे और बड़े सबको ये ज़्यादा पसंद आता है। वैसे तो ये बहुत पुराना है, लेकिन जब भी बनता है तो सबको बहुत पसंद आता है। ये देखिए, और फीलिंग तो बहुत ज़्यादा हेल्दी है। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.